Hello and very big welcome to SP study point. मैं सोनू आप सभी दोस्तों का अपने YouTube channel SP study point पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की ये वीडियो है bsc 2nd year 3rd semester के लिए, जिसमें आज मैं chemistry के मॉडल पेपर पर डिस्कशन करूंगा। आप सब लोग काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे कि सर हमें एक लास्ट मॉडल पेपर प्रोवाइड करा दिया जाए ताकि हमारे एग्जाम में काफ़ी हेल्प सके। ऐसे छात्र छात्राएँ जो वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हों या फिर चौधरी चरण सिंह यानी कि ccs University से हों या फिर आप mjpru University के छात्र छात्राएं हों, आप सब के लिए ये मॉडल पेपर बहुत ही कारगर रहेगा। इस मॉडल पेपर में जो प्रश्न हमने चूज किए हैं वो सभी रिपीटेड प्रश्न हैं और विभिन्न विभिन्न यूनिवर्सिटी में 2023 और 22 के मध्य में चल रही सेमेस्टर परीक्षा यानी थर्ड सेमेस्टर में पूछे जा चुके हैं। तो उन्हीं प्रश्नों को मैंने चूज किया है जो आपके एग्जाम में आप सभी को काफ़ी हेल्प देगा। चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आप सब लोग को पता है कि जो मैं आपको क्लास देता हूं ये एनईपी के अकॉर्डिंग होता है, अकॉर्डिंग टू एनईपी नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। और थर्ड सेमेस्टर में जो आपकी chemistry है उसका नाम है chemical dynamic and coordination chemistry. इसमें मैंने वही प्रश्न चूज किए हैं जो आपके एग्जाम में इस बार पूछे जाने हैं। तो आपका मॉडल पेपर मैं लेकर के आ गया हूँ, 75 नंबर का आपका मॉडल पेपर रहेगा दोस्तों। और समय आपको 3 घंटे का मिलेगा वीर बहादुर पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में। कानपुर यूनिवर्सिटी का एग्जाम हुआ है, वहाँ पर भी समय 2 घंटे मिले थे, लेकिन अभी मान के चलिए लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी 2 घंटे का ही पेपर करा रही है। तो मैक्सिमम मार्क्स भी आपको हो सकता है जो कि 75 नंबर का आपका रहेगा थ्योरी का, जैसा कि आप सब अवगत होंगे इस चीज़ से। तो सेक्शन ए से शुरुआत करते हैं। आपका पेपर 3 सेक्शन में विभाजित होता है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। ठीक है, तो ए में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस होते हैं, जिन्हें हिंदी में कहा जाता है अति लघुत्तरीय प्रश्न। अब इन प्रश्नों की जो अधिकतम प्रश्न पत्र में सीमा होती है वो 10 प्रश्न होती है। किसी किसी यूनिवर्सिटी में 5 प्रश्न आपको हल करने रहते हैं और जब 10 प्रश्न पूछेगा तो आपको 2 नंबर का प्रत्येक प्रश्न मिलेगा। अगर ये 5 क्वेश्चन वेरी शॉर्ट में आता है तो 3 नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन रहेगा। ये बात आप ध्यान रखेंगे विशेषकर, ओके। लेकिन मैंने यहाँ पर आप लोग के लिए 10 प्रश्न तैयार किए हैं। अगर ये 10 प्रश्न आप तैयार कर लेते हैं वेरी शॉर्ट में तो आपको यहीं से सारे प्रश्न मिलेंगे, यानी कि आपके यूनिवर्सिटी में।
तो पहला प्रश्न दोस्तों जो मैंने चूज किया है वो है what do you understand by free energy. Free energy से आप क्या समझते हैं, ये आपको लिखना रहेगा। तो फ्री एनर्जी का टॉपिक मैंने इसलिए चूज किया है क्योंकि ये विगत वर्ष 2023 के सत्र में जो अभी तक अवध यूनिवर्सिटी, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में, आजमगढ़ यूनिवर्सिटी का पेपर हो चुका है और जो है काफ़ी यूनिवर्सिटी है, यानी कि बिहार यूनिवर्सिटी में एक है चंद्रशेखर जननायक बलिया यूनिवर्सिटी, वहाँ पर भी पूछा गया है। तो ये प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसीलिए ये प्रश्न आपके लिए रिपीटेड है, इंपॉर्टेंट है। फ्री एनर्जी का टॉपिक आप तैयार करके जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो जो आपका है वो है what is chelation. Chelation क्या है? या तो आपसे पूछ लेगा what is chelate, chelate पूछ लेगा या चिलेशन पूछ लेगा, दोनों का मतलब एक ही है, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चंस रिपीटेड हैं, ओके। तो चिलेशन क्या होता है उसको आपको तैयार करके जाना है। तीसरा प्रश्न है what is paramagnetic substance. Paramagnetic substance से क्या है, ठीक है। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस आपसे पूछा गया है, इस प्रश्न को आपको तैयार करना है। इसमें फेरोमैग्नीशियम का टॉपिक भी पूछा जाता है, तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस आप तैयार करके जाएंगे, बहुत ही मदद देगा ये प्रश्न आपको। क्वेश्चन नंबर चार इसी में है what is liquid crystal. अभी तक का सबसे कॉमन क्वेश्चन है लिक्विड क्रिस्टल वाला, ठीक है। आप पेपर जिनको भी थोड़ा सा भी डाउट होगा वो प्लेलिस्ट में वीडियोस हैं क्वेश्चन पेपर के, जो मैंने अलग-अलग यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन पेपर आयोजित हुए हैं उनको भी मैंने डिस्कस किया है, तो वो आप देख लीजिएगा। वो क्वेश्चन पेपर एक बार पुनः देखिए ताकि आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए। तो what is liquid crystal, liquid crystal भी आपसे पूछा जाएगा और ये इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये चार प्रश्न आपको इसमें तैयार करने हैं। नेक्स्ट आपको पांचवा प्रश्न जो तैयार करना है और सबसे common question, what is degree of freedom. Degree of freedom एक ऐसा क्वेश्चन है जो ऑल यूनिवर्सिटी अब तक पहुंच चुकी है। मैं ऑल यूनिवर्सिटी का नाम इसलिए लूँगा, एनईपी के अकॉर्डिंग सभी यूनिवर्सिटी का पाठ्यक्रम सेम है, तो सभी में ये क्वेश्चन अब तक पूछा जा चुका है और आप में भी पूछा जाएगा, ठीक है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। अगला प्रश्न है लीजेंड्स का, माफ करिएगा, डिफाइन लिगेंड। लिगेंड क्या होता है ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। लिगेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो छः नंबर प्रश्न और पांचवा प्रश्न यानी डिग्री ऑफ फ्रीडम और लिगेंड्स ये तैयार करके आप जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात आपका है आइडियल एंड रियल गैस से, या तो पूछेगा डिफाइन आइडियल गैस या पूछ लेगा आइडियल और रियल गैस में डिफरेंसेस क्या है, अंतर क्या है, या फिर आपसे पूछ सकता है कि एक्सप्लेन या what is ideal gas and what is real gas, ये अलग-अलग पूछा जा सकता है। लेकिन आपको क्या करना है, दोनों आपको तैयार करना है ताकि दोनों में से एक ही पूछा जाएगा और दोनों पूछा जा चुका है, इसीलिए मैंने आइडियल और रियल गैस दोनों इसमें दे दिया। अगला प्रश्न है कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होते हैं? देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर हर यूनिवर्सिटी तो नहीं पूछी, लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछ लेता है वेरी शॉर्ट में व्हाट इज कोऑर्डिनेशन नंबर, या इससे रिलेटेड एक प्रश्न बनता है दोस्तों, वो है आपका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। क्या? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ध्यान रखिएगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ये भी पूछा जाता रहता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड। तो या तो कोऑर्डिनेशन नंबर आएगा या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पूछा जाएगा, दोनों आपको क्या करना है, तैयार करके जाना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, what is Le Chatelier's principle. Le Chatelier's principle ये भी कॉमन क्वेश्चन है और हंड्रेड परसेंट आपकी यूनिवर्सिटी इसको पूछेगी, क्योंकि ऑल यूनिवर्सिटी इसको पूछ चुकी है। ये प्रश्न आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए ये Bir Bahadur Purvanchal university, M G P R U university या फिर सी सी एस यूनिवर्सिटी, इसके अलावा आप बिहार यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो तो ये आपके यूनिवर्सिटी के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। एन ई पी के अकॉर्डिंग सभी यूनिवर्सिटी का सिलेबस सेम हो चुका है, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर दस आपका है, explain the law of mass action. Law of mass action का जो टॉपिक है वो ऑल यूनिवर्सिटी पूछ चुकी है, तो लॉ ऑफ मास एक्शन तैयार करके जाएंगे कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट, इसको आप फोकस करके जाइएगा, तैयार करके जाइएगा, बहुत ही मदद करेगा आपके एग्जाम में। और लास्ट प्रश्न जो चूज किया है वो rate of reaction and its unit से है। What is rate of reaction and its units पूछ लिया जा सकता है, या आपसे पूछ लिया जा सकता है रेट ऑफ रिएक्शन में molecularity, what is molecularity, molecularity क्या है, ठीक है, या फिर रेट एक्सप्रेशन पूछा जा सकता है, व्हाट इज रेट एक्सप्रेशन. तो ध्यान रखिएगा कंप्लीटली, मैं ये नहीं कहता सेम यही प्रश्न हो सकता है रिपीट हो जाएगा, जो, अ, सेम आएगा वो मैं बताता रहता हूँ, जो डिफरेंट टाइप से पूछा जा सकता है उसकी चर्चा मैं कर देता हूँ। जैसे रेट ऑफ रिएक्शन से आपको पता है केमिकल काइनेटिक्स जो है, केमिकल काइनेटिक्स का जो टॉपिक है यानी पहला यूनिट आपका वो लॉन्ग टर्म का यूनिट है, जिसमें आपसे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन भी पूछा जाता है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में अगर मैं बताऊं आपसे कि फर्स्ट ऑर्डर आप तैयार करके जाइएगा या जीरो ऑर्डर तैयार करके जाइएगा, तो आपके एग्जाम में अगर सेकंड ऑर्डर पूछ ले तो आपने कहा कि सर तो आपने तो बताया था कि सेकंड, आ, जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर तैयार करिए, यहाँ पर सेकंड ऑर्डर पूछ लिया गया। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जब आप ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की बात हो, जब आपसे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की बात हो तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन का यानी तीनों ऑर्डर आप तैयार करेंगे, जीरो ऑर्डर तैयार करके जाएंगे, फर्स्ट ऑर्डर, सेकंड और थर्ड, ये आप तीनों तैयार करके जाएंगे, तीनों में से एक आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। ठीक है, मॉलिकुलरिटी का टॉपिक अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मॉलिकुलरिटी आपसे पूछी जाएगी। केमिकल काइनेटिक्स पूछ सकता है, व्हाट इज केमिकल काइनेटिक्स, तो केमिकल काइनेटिक्स भी तैयार करके जाइएगा। ओके, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होते हैं, इसका यूनिट्स क्या है, और जब आपसे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के बारे में पूछा जाएगा तो आपसे अगर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन का टॉपिक बनेगा तो या तो आपसे शॉर्ट में बनेगा यानी कि सेक्शन बी में या फिर सेक्शन सी में, तो आपसे पूछेगा what is zero order of, what is zero order reaction, rate, uh, discuss the its characteristics, ठीक है, ये जरूर पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए, तो 11 प्रश्न मैंने दिए हैं, एक प्रश्न एक्स्ट्रा है इसलिए ताकि आप लोग से कॉमन क्वेश्चन में डाल देता हूं ताकि वो पूछा जाएगा यूनिवर्सिटी में, सेव रहता है। सेक्शन बी के प्रश्न की चर्चा करेंगे। सेक्शन बी में जो आपके प्रश्न होंगे वो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है आपका शॉर्ट सेक्शन और सबसे ज़्यादा नंबर गेनिंग होता है आपका शॉर्ट सेक्शन बी। अगर जिन भी स्टूडेंट का सेक्शन बी अच्छे से हो जाता है उनका मार्क्स बहुत ही अच्छा आता है, क्योंकि आपका ये लगभग लगभग 35 नंबर का होता है, 35 से 40 नंबर का होता है सेक्शन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपको 5 प्रश्न हल करने रहेंगे सेक्शन बी से, ठीक है, यानी लघु उत्तरीय प्रश्न से। पहला प्रश्न देखिए जो आपकी स्क्रीन पर है, ध्यान रखिएगा। पहला प्रश्न, derive the derive the crystal field theory, also write its postulates. Crystal field theory क्या है और इसके पास्टुलेट्स आपको लिखने हैं, ठीक है। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये रिपीटेड प्रश्न है। ऑल यूनिवर्सिटी में ये पूछा जा चुका है, लगभग लगभग विगत 4 यूनिवर्सिटी इसको इस बार पूछी है, यही question same crystal field theory वाला। तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आप तैयार करके जाएंगे, आपके एग्जाम में 100% ये क्वेश्चन मिलेगा आपको। अगला प्रश्न जो आपको तैयार करना है वो describe the relation between critical constant and van der Waals constant. अगर अभी तक आपने क्रिटिकल और, अ, क्रिटिकल कांस्टेंट और वान डर वाल कांस्टेंट का टॉपिक नहीं तैयार किया है तो आप तैयार करके जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चंस, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। कौन सा? Critical constant and van der Waals constant, very very most important question number 2 आपका, ये रिपीटेड हैं दोनों प्रश्न। अगला प्रश्न है 3 number, explain the L S coupling, जो 100% ऑल यूनिवर्सिटी पूछी है। ऐसा ये क्वेश्चन है जो सभी यूनिवर्सिटी पूछी ही, 100% पूछी ही है, ठीक है। तो एल एस कपलिंग में कोई दुविधा नहीं है, ये प्रश्न आपकी, अ, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो एल एस कपलिंग आप अच्छे से तैयार करके जाइएगा। अगर आपका एल एस कपलिंग तैयार है तो आपका 10 नंबर तैयार हो जाएगा, ओके। अगला प्रश्न देखिए, जो 4 नंबर प्रश्न है वो है write a note on Gibbs phase rule. Gibbs phase rule पूछ लिया जाता है, शॉर्ट नोट लिखने के लिए आपसे आएगा, या आपसे पूछ ले कि what is Gibbs phase rule. तो गिब्स फेज रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, या आपसे फेज रूल हो सकता है गिब्स का फेज रूल ना पूछा जाए, केवल फेज रूल पूछ लिया जाए। तो आपने कहा सर आपने गिब्स का बताया था, लेकिन टॉपिक एक ही है, ध्यान रखेंगे। तो गिब्स का फेज रूल आप तैयार करके जाएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जो भी चैनल पर नए आए हैं मेरे भाई, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 5 है explain the phase diagram of water system. ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 अभी तक का पांच यूनिवर्सिटी में पूछा गया प्रश्न है, phase diagram of water system. आप क्वेश्चन पेपर है आप सबके पास, अगर अगर नहीं है तो आप इन, आप हमारे चैनल पर जा करके प्लेलिस्ट में जाइएगा, थर्ड सेमेस्टर वाले केमिस्ट्री सेशन में, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो फेज डायग्राम आप तैयार कर लीजिए, water system, component of one system. Okay, पांचवा प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये हंड्रेड परसेंट वाले प्रश्न है, मैं आपको बता दूं वीआईपी प्रश्न है, एल एस कपलिंग वाला वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ये दोनों, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई दुविधा नहीं है कि ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने हैं। क्वेश्चन नंबर छः आपका है कि differentiate order of reaction and molecularity of reaction. देखिए ऑर्डर ऑफ रिएक्शन और मॉलिकुलरिटी ऑफ रिएक्शन क्या होते हैं, इनके बीच में डिफ्रेंशिएट, दोनों में अंतर स्पष्ट करना है। तो ए नंबर आपका का क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, बी में आप डाल दीजिए मॉलिकुलरिटी ऑफ रिएक्शन, दोनों आपके इंपॉर्टेंट है। अगर ये दो टॉपिक आपका तैयार है तो आप ये मानकर चलिए लगभग लगभग आपका दस नंबर यहाँ से भी कंफर्म होना चाहिए, क्योंकि अगर हो सकता है डिफरेंशिएट ना पूछा जाए, हो सकता है पूछ ले what is order of reaction, discuss its characteristic, या हो सकता है पूछ ले what is molecularity of reaction. तो आप ध्यान रखेंगे ये दोनों प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सात और सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, derive the Clausius Clapeyron equation. Clausius Clapeyron equation बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है जो आपके एग्जाम में इस बार आएगा, very very most important question है। ठीक है, तो क्लासियस क्लैपरान इक्वेशन आप तैयार करके जाएंगे, बहुत ही मदद देगा आपको एग्जाम में। ये प्रश्न लगभग लगभग चार यूनिवर्सिटी पूछी हैं और इस प्रश्न की इस बार आने की संभावना आपकी यूनिवर्सिटी में ज़्यादा है। अगर आपने ये प्रश्न तैयार कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तैयार किया तो तैयार करके जाइएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर आठ, जो कि है selection rule for DD transition. What is selection rule for DD transition? Very very most important questions, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Selection rule for DD transition, ये भी आपसे शत प्रतिशत मैं कह सकता हूँ आपकी यूनिवर्सिटी में आएगा, कोई कंफ्यूजन, कोई आपको डिस्टर्बेंस नहीं है कि आप, आप शंका में रहें कि ये प्रश्न आएगा या नहीं आएगा। तो डीडी रूल फॉर ट्रांजिशन ये हंड्रेड परसेंट आएगा, ऑल यूनिवर्सिटी में पूछा गया है, आपकी यूनिवर्सिटी भी ये क्वेश्चन पूछेगी। क्वेश्चन नंबर नौ, give the limitation of valence bond theory and crystal field theory. दोनों में से एक आएगा, या तो बैलेंस बॉन्ड थ्योरी आपसे पूछेगा या फिर क्रिस्टल फील्ड थ्योरी पूछ लेगा कि बैलेंस बॉन्ड थ्योरी की लिमिटेशन दीजिए या क्रिस्टल फील्ड थ्योरी की लिमिटेशन। अगर एप्लीकेशन भी आपसे पूछे तो दोनों का सेम ही लिख देना। ठीक है, यानी जो आप लिमिटेशन तैयार करेंगे वही एप्लीकेशन में लिखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चंस आपके, क्वेश्चन नंबर आठ और क्वेश्चन नंबर नौ, ये दोनों प्रश्न वीवीआईपी प्रश्न हैं और एकदम से हंड्रेड परसेंट श्योर होते हैं, कंफर्म होते हैं। क्वेश्चन नंबर दस आपका है explain the transition state theory. Transition state theory आप तैयार करके जाएंगे क्योंकि ये लगभग लगभग चार यूनिवर्सिटी में पूछा जा चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने शॉर्ट में दिया है, लेकिन अभी तक ये जो पूछा गया है वो लॉन्ग टाइम में पूछा गया है, यानी कि लगभग लगभग पंद्रह नंबर के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो हो सकता है इस बार शॉर्ट में आए, लेकिन आप तैयार करके जाइएगा, आपके एग्जाम में ट्रांजिशन स्टेट थ्योरी आपको देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है derive the van't Hoff equation for reaction isotherm. Van't Hoff reaction क्या होते हैं और इसके लिए इक्वेशन दीजिए रिएक्शन ऑफ आइसोथर्म के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Derive the van't Hoff equation, very very most important VVIP प्रश्न है आपका, ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके सेक्शन बी के ग्यारह प्रश्न हैं जो अगर आपका तैयार है तो आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत में बता दूं पूरे सेक्शन के यहीं से आपको प्रश्न मिलेंगे एग्जाम में। ओके, चलिए अब आपका last section, section number C, जो आपका लॉन्ग टाइप प्रश्न होता है उसका हम चर्चा करेंगे कि लॉन्ग टाइप में कौन-कौन से प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं और कौन सी पूछे जाने की संभावना है। दो प्रश्न आपको लॉन्ग के सेक्शन से हल करने होते हैं, पाँच सौ शब्द में इसका आंसर रहना, लिखना रहेगा आपको, ठीक है। और ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, लगभग लगभग तीस नंबर का सेक्शन होता है, किसी किसी यूनिवर्सिटी में दस नंबर का क्वेश्चन होता है, ठीक है। लेकिन ये मानकर चलिए तीस नंबर पे आपके प्रश्न यहाँ से फिक्स हो जाएंगे, जो अगर मैं बताऊंगा आज वो तैयार अगर आप कर ले पा रहे हैं। ओके, पहला प्रश्न देखिए सेक्शन सी का, जो कि है what is complex compound, explain the Werner coordination theory for complex compound, describe the experimental verification. ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या होते हैं, एक्सप्लेन करिए। वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी जो सबसे इम्पोर्टेंट थ्योरी है, वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है और आपकी यूनिवर्सिटी में पूछा जाएगा इस बार। तो ये लॉन्ग टाइम में हमेशा पूछा जाता है जब भी ये प्रश्न बनता है कि ये बताइए कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या होता है, जिसके अकॉर्डिंग आप वर्नर थ्योरी को एक्सप्लेन करिए और कंपाउंड को डिस्क्राइब करिए कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड क्या होता है, इसका एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन क्या होगा। ठीक है, एक नंबर प्रश्न आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग टाइप का ये पहला प्रश्न है। ठीक है, तो इसको आप तैयार करके एग्जाम में जाएंगे। दूसरा प्रश्न है describe the van der Waals equation of state. Van der Waals equation तैयार करना है आपको स्टेट के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। इसके लिए आपको टाइप भी पढ़ना होगा, इसके प्रकार कितने हैं तो टाइप पढ़ करके जाइएगा, बहुत ही मदद देगा आपको। ओके, क्वेश्चन नंबर दो, तीसरा प्रश्न आपको लॉन्ग में तो तैयार करना है और अभी तक का जो भी प्रश्न आप देख रहे हैं, जो इस क्वेश्चन पेपर में, इस मॉडल पेपर में आप जो भी प्रश्न देख रहे हैं वो सभी रिपीटेड प्रश्न हैं, विभिन्न विभिन्न यूनिवर्सिटी में पूछे जा चुके ये प्रश्न हैं, ठीक है। और इन मैंने उन्हीं प्रश्नों को चूज किया है जो रिपीटेड हैं, जो इस बार यूनिवर्सिटी में इस बार पूछे जाने हैं और अभी तक की ऑल यूनिवर्सिटीज़ को पूछी है। तीसरा प्रश्न है डिस्कस द ओरल, माफ करिएगा, oral energy level diagram for D one and D nine state. ये क्वेश्चंस ऐसा क्वेश्चन है जो ऑल यूनिवर्सिटीज क्वेश्चन को पूछ चुकी है, एकदम से फिक्स होता है आना, ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। मैं ये नहीं कह सकता कि आपकी यूनिवर्सिटी एकदम से अलग पूछ ले, जैसा कि कानपुर यूनिवर्सिटी में फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम हुआ, वहाँ पर केमिस्ट्री में पूरा का पूरा ऑर्गेनिक का टॉपिक दे दिया, जहाँ तक कि यह 2021 और 22 से लेकर के 23, यानी कि दो सत्र में पेपर हुआ है, दो बार हो चुका है, 21 में और 23 में। एक भी यूनिवर्सिटी ज़्यादा से ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछी थी वो पूछी थी आपके ऑर्गेनिक सेक्शन से, यानी कि unit number four, unit number five और unit number, unit number first, second, third और फिर लास्ट के आपके दो यूनिट जो आपके मैथमेटिकल और कंप्यूटर के कोर्स थे। लेकिन कानपुर यूनिवर्सिटी में क्या हुआ कि तीन आपके जो ऑर्गेनिक के टॉपिक थे वहीं से सारे प्रश्न पूछ गए, एक भी प्रश्न रिपीटेड नहीं आया, ठीक है। तो ऐसा अब हो जाए तो इसका नहीं मैं कह सकता, बाकी जितने भी प्रश्न रहेंगे वो रिपीटेड ही होते हैं, ठीक है। तो आपको ये प्रश्न तैयार कर लेना है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार, जो कि है derive the Gibbs phase rule, derive the Maxwell distribution of molecular velocities. बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका गिब्स फेज रूल का ये टॉपिक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार जो कि लॉन्ग टाइम में अगर बनेगा तो आपसे पूछा जाएगा कि गिब्स का फेज रूल क्या होता है और मैक्सवेल का डिस्ट्रीब्यूशन लॉ आप डिस्कस करिए, बहुत इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर चार वी वी आई पी प्रश्न है, very very most important, okay. तो ये प्रश्न आप तैयार करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच जो आपका है वो है what is the first order reaction, give example, derive the rate expression for it and discuss the characteristic. दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आपके फर्स्ट सेक्शन में, सेक्शन ए में मैंने बात की थी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन की, तो आप पुनः इस बात को भी ध्यान रखेंगे कि जब भी first order order of reaction पूछा जाए तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन मैंने यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात की है, लेकिन आप लोग जीरो ऑर्डर रिएक्शन भी तैयार करके जाएंगे और सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन भी तैयार करके जाएंगे, ओके। ये बात आप ध्यान रखेंगे, उसका करेक्टरिस्टिक और derive the rate expression for it, okay. ये क्वेश्चन आप क्वेश्चन नंबर पाँच कंप्लीटली तैयार करके जाएंगे। अगला प्रश्न जो लास्ट है वो है derive the Arrhenius equation. Arrhenius का इक्वेशन डिस्कस करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जब भी पूछा जाएगा ये लॉन्ग टाइप में या फिर आपसे शॉर्ट में पूछा जाएगा आरहीनियस का इक्वेशन। अगर अभी तक आपने आरहीनियस का नहीं तैयार किया, आरहीनियस तैयार कर लीजिएगा। लगभग लगभग तीन यूनिवर्सिटी पूछी हैं इस क्वेश्चन को और ये क्वेश्चन लॉन्ग में पूछे जाने की संभावना रहती है इस क्वेश्चन की, तो लॉन्ग का ये प्रश्न है आर्हेनियस का, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। ओके, तो आज आपका ये लास्ट मॉडल पेपर रहेगा थर्ड सेमेस्टर के छात्र छात्राओं के लिए। थर्ड सेमेस्टर की आज ये लास्ट क्लास होगी। इसके बाद में आपका अगर क्वेश्चन पेपर आता है तो एक क्वेश्चन पेपर को मैं सॉल्व कराऊंगा। उसके बाद से आपकी फोर्थ सेमेस्टर की क्लास रेगुलरली संचालित की जाएगी। जैसा कि एग्ज़ाम जो अभी तक क्लास नहीं संचालित हो पा रही है उसका कारण यही है कि आप सबके लगभग लगभग चार से पाँच यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राओं का भी पेपर नहीं हुआ है और उन सबका यही राय है कि कोई जो है पेपर हो जाए तब क्लास हो। लेकिन आज मैं मॉडल पेपर देने के बाद में फोर्थ सेमेस्टर की क्लास से संचालित करना प्रारंभ करूंगा, ताकि आप सबकी और जो यूनिवर्सिटी है उनके एग्ज़ाम जो है वो मई माह से स्टार्ट हो जाएंगे। मई से आपके एग्ज़ाम होने हैं तो उनकी तैयारी की जाएगी। और आपका इस बार क्लास ऑब्जेक्टिव और रिटर्न दोनों पैटर्न पर होगा। जिनका ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा उनके लिए objectivequestion और जिनके लिए रिटर्न उनके लिए रिटर्न तैयारी की जाएगी। ओके, तो दोस्तों आप सभी को अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जो भी हमारे छात्र छात्राएं नए हैं चैनल पर उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो नियमित आपको मिलता रहे। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।